दोस्तों अगर आप Tally Prime software के यूजर हो और आप पहली बार किसी कंपनी की अकाउंट्स है जो Tally Prime software में मेंटेन कर रहे हो, तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो काफी सारे नए फ्रेशर अकाउंटेंट लोग हैं वो Tally Prime software को यूज कर रहे हैं पहली बार, और उनके सामने जो परचेज के इनवॉइस आए हैं उनके सप्लायर ने जो उनको उस कंपनी को दिए हैं, और वो जो परचेज इनवॉइस उनके पास आए हैं वो अलग अलग फॉर्मेट में आए हुए हैं। तो अलग अलग फॉर्मेट का मतलब जैसे कि हमारे पास एग्जाम्पल के रूप में हमने ये तीन टाइप के परचेज इनवॉइस हमने लिए हुए हैं, और तीनों टाइप के अंदर डिफरेंस क्या रहने वाला है हम इसको एक बार समझ लेते हैं, फिर हम आपका ये कंफ्यूजन दूर करेंगे भी आपको टैली सॉफ्टवेयर में केवल जो हमारा मेन पॉइंट्स है वो कौन कौन से पॉइंट के आपको फोकस रखना है जिससे कि आपका परचेज इनवॉइस बिल्कुल सही तरीके से लिखे। फॉर्मेट आपको बहुत सारे अलग अलग तरीके के देखने को मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसा कि हमारे ये एक सप्लायर है आरवी एंड कंपनी, जो कि हमारे लिए आउट ऑफ स्टेट के है, तो आउट ऑफ स्टेट के रहेंगे तो ये जैसी बात है प्रोडक्ट के ऊपर IGST टैक्स है जो यूज करेंगे। तो अब इन्होंने इस टैक्स समरी के अंदर हमें पता लग रहा है भी IGST टैक्स है जो लगा हुआ है, लेकिन इनवॉइस के अंदर अगर हम स्टॉक आइटम और नेट टोटल के बीच की बात करें तो यहाँ पर किसी भी टाइप का कोई भी टैक्स नहीं लगा हुआ। लेकिन एक इनवॉइस हमारे पास ये भी है, ये हमारे लिए आउट ऑफ स्टेट के ही सप्लायर है, ये है हरियाणा के, तो जैसी बात है ये भी हमें IGST टैक्स लगा के ही गुड्स को सेल करेंगे। तो इन्होंने यहाँ पर भी IGST टैक्स है जो यूज किया हुआ है, लेकिन इन्होंने स्टॉक आइटम के टोटल और जो नेट टोटल है इसके बीच के अंदर इन्होंने भी IGST टैक्स है जो यूज किया हुआ है। यही सबसे कंफ्यूजन जो फ्रेशर अकाउंटेंट है उनको हो रहा है, क्योंकि उनका होना इसलिए क्योंकि उन्होंने प्रैक्टिस के दौरान या जब उन्होंने टैली सॉफ्टवेयर को सीखा था तो उन्होंने अलग अलग टाइप के इनवॉइस फॉर्मेट में प्रैक्टिस नहीं करी होगी। तो उनमें सबसे बड़ा कंफ्यूजन यही हो रहा है कि ये जो टैक्स लग रहा है, ये जो टैक्स की अमाउंट है और ये जो टैक्स की अमाउंट है ये दोनों सेम है या फिर अलग अलग है, तो हमें इसकी एंट्री किस प्रकार से करनी है, ये टैक्स मैच करना होगा या फिर ये टैक्स मैच करना होगा। और एक हमारे पास है हमारे लोकल राजस्थान का ही है, और राजस्थान का टैक्स है तो इसका मतलब हमारे को यहाँ पर ये सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स है जो लग के आएगा। तो यानी कि आपके पास इसके अलावा और भी अलग अलग टाइप के फॉर्मेट में आए होंगे, जहां पर आपको यहाँ पर स्टॉक आइटम के अलावा कुछ अलग से फ्रेट चार्जेस है या कोई पैकिंग चार्जेस है या कोई लेबर एक्सपेंसेस है, इस तरीके के एक्सपेंसेस भी ऐड होके आपके पास है जरूर आए होंगे। लेकिन हमें टैली सॉफ्टवेयर में इन सब की एंट्री करते वक्त किन किन बातों का ध्यान में रखना है। फॉर्मेट हर सॉफ्टवेयर का अलग अलग होता है, तो आपके पास हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर और भी चेंजिंग देखने को मिलेगी। तो जरूरी नहीं है भी सभी का फॉर्मेट सेम होगा, लेकिन जो बेसिक बातें हैं वो आपको पता होना चाहिए भी आपको परचेज इनवॉइस में कौन कौन सी ऐसे पॉइंट है जो आपको टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री करते वक्त ध्यान में रखना जरूरी है।
तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, विशेष विशेषकर उन फ्रेशर अकाउंटेंट लोगों के लिए जिन्होंने पहली बार ही टैली सॉफ्टवेयर को यूज कर रहे हैं अकाउंट्स को मेंटेन करने के लिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन सुथार और स्वागत आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन भी है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी आप जरूर हिट कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर आपको आगे भी इसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियो लगातार मिलती रहेगी। और आज की वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं टैली सॉफ्टवेयर में जब हम परचेज वाउचर की एंट्री करेंगे तो एंट्री के दौरान हमें कौन कौन सी बातें ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको कोई भी जो भी इनवॉइस आपके पास में उस इनवॉइस को आपको ओपन रखना है, अपने सामने रखना है। और उसके बाद में टैली सॉफ्टवेयर में सबसे पहले हमारे पास ऑप्शन आ जाएगा डेट का। अब डेट से पहले भी हमारे पास एक ऑप्शन आता है वाउचर नंबर का। तो अगर आपका ये वाउचर नंबर ऑटोमेटिक चल रहा है, one two three four five automatic चल रहा है, तो आप चाहो तो इसको मैनुअल कर सकते हो। यानी कि ये जो हमें जो हमारे पास इनवॉइस आया है उस इनवॉइस का जो नंबर है, जैसे कि ये हमारे पास इनवॉइस है और ये इनवॉइस का नंबर है थ्री सिक्स वन सिक्स वाला, इस नंबर को आप यहाँ लिखना चाहते हो, जहां अभी मेरे पास फिलहाल दो नंबर आ रहा है। तो हमें सबसे पहले इस वाउचर के जो फॉर्मेट है, इसका वाउचर नंबरिंग का मेथड है, उसको हमें मैनुअल करना पड़ेगा। तो मैनुअल करने के लिए हम वापस बैक आएंगे, गेटवे ऑफ टैली पे, अल्टर पे आएंगे, वाउचर टाइप पर आएंगे और यहाँ से हम इसको परचेज वाउचर को सिलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद में ऑप्शन आपको दिखाई देगा यहाँ पर मेथड ऑफ वाउचर नंबरिंग का। बाय डिफॉल्ट ये ऑटोमेटिक होता है, तो लेकिन हमें ऑटोमेटिक से हटा के इसको मैनुअल कर देंगे। तो मैंने इसको मैनुअल कर दिया और इसको कंट्रोल ए के साथ एक्सेप्ट कर लिया। वापस हम वाउचर पे आते हैं, परचेज पे। अब आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे वाउचर नंबर का जो विंडो है वो अब स्टार्ट हो चुका है। तो अब मेरे पास जो इनवॉइस का जो नंबर है वो सबसे पहले मैं इनवॉइस का नंबर यहाँ पर लिख देता हूँ। उसके बाद आपको डेट पे ध्यान पे देखना है कि इनवॉइस की डेट क्या है। आपको यहाँ पर अब देखो परचेज के अंदर आपको दो टाइप की डेट देखने को मिलेगी, एक रहेगी ये वाली डेट और दूसरा यहाँ पर आपको एक डेट और देखने को मिलेगी। दोनों डेट में फर्क क्या रहेगा, यहाँ पर आपको वो डेट प्रेस करनी है जिस दिन आपके पास गुड्स है जो रिसीव हुआ है। अब जैसे मान लीजिए कि ये इनवॉइस है और ये जो इनवॉइस है पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस का, ठीक है। ये कौन सा डेट आ रही है, ये डेट ऑफ इनवॉइस की है जिस दिन आपका इनवॉइस है जो बना था। अब मान लीजिए ये जो गुड्स है आपके पास सोलह अप्रैल को पहुंचे, तो आपको यहाँ पर डेट कौन सी देनी है, सोलह अप्रैल की देनी है।
उसके बाद में सप्लायर का इनवॉइस नंबर हम सेम दे देंगे, ठीक है। और उस दिन यहाँ पर हम देंगे डेट कौन सा भी आपका इनवॉइस कब इश्यू हुआ था, पंद्रह अप्रैल को, तो वो आपको यहाँ पे पंद्रह अप्रैल यहाँ पर देनी। मैं आपको पॉइंट्स ऑफ व्यू बता रहा हूँ, परचेज की एंट्री करना नहीं बता रहा, केवल आपको पॉइंट समझा रहा हूँ भी आपको वाउचर को देख के परेशान नहीं होना। आपका कलरफुल में भी आ सकता है, ब्लैक एंड व्हाइट भी आ सकता है, व्हाइट पेज में भी आ सकता है, आपको उससे कंफ्यूज नहीं होना है। आपको जो मैं स्टेप बता रहा हूँ वो आपको फॉलो करना है भी आपको स्टेप बाय स्टेप किन किन बातों का ध्यान में रखना है। उसके बाद में पार्टी अकाउंट नेम, यानी कि जिससे आपने प्रोडक्ट परचेज किया है, जो आपका सप्लायर है उसका नाम आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, यानी कि उसका लेजर आपके पास होना चाहिए, जैसे कि मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद बात आएगी स्टॉक आइटम की, कि जो जो आपने स्टॉक आइटम परचेज करी है वो स्टॉक आइटम आपको यहाँ पर तैयार करनी है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे पास ऑलरेडी एक आइटम बनी हुई है, मैं इसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब आइटम कुछ भी हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको क्वांटिटी, आपकी जो क्वांटिटी है वह यहाँ से आपको क्वांटिटी लिख देनी है। और उसके बाद में जैसा कि मैंने यहाँ पे क्वांटिटी लिख दी थर्टी पीसेस के अंदर। अब यहाँ पर कंफ्यूजन आपके सामने रहेगी भी अब इसके अंदर रेट हमें कौन सा लगाना है। अब रेट आपके पास जैसे ये इनवॉइस है तो इसके अंदर दो कार्टून है और तीस पीस है, तो ये जो आपका रेट लगा हुआ है ये पर कार्टून का रेट है, लेकिन आप मेंटेन कर रहे हो उसको पीस के अंदर, तो आपको यहाँ पर पीस के साथ इसको रेट को कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब करने का तरीका अब यहाँ से भी आप यूज कर सकते हो, जैसे कि ये तीन हजार नब्बे रुपए की अमाउंट है। अब ये तीन हजार रुपये नब्बे की अमाउंट चाहे तो आप इसकी दो कार्टून के मान लो, चाहे आप इसकी तीस पीस के मान लो। तीन हजार नब्बे रुपये इस प्रोडक्ट की नेट अमाउंट आपके बन रही है, जिसके अंदर जीएसटी की अमाउंट है जो इंक्लूड है। तो इसका मतलब तीस पीस की जो रेट है वो फाइनल रेट तीन हजार नब्बे रुपये का है। तो अब इसकी हमें टैक्स की कैलकुलेशन इस प्रकार से करनी है भी इसकी टैक्सेबल वैल्यू अलग निकल जाए और टैक्स की अमाउंट है जो अलग हो जाए। तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आप इसकी फाइनल अमाउंट एक बार यहाँ लिख लीजिए और यहाँ पर आपको एल्ट सी बटन प्रेस करना है। एल्ट सी प्रेस करते क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। अब आपकी जो फाइनल अमाउंट है तीन हजार नब्बे गुणा सौ डिवाइड बाई जितने हमारे परसेंटेज की अमाउंट है पाँच परसेंट की डिवाइड बाई वन जीरो five, तो यानी कि ये आपका जो प्रोडक्ट है वो अठानवे रुपये दस पैसे पर पीस का रेट यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। अब उसके बाद ये आपकी पाँच परसेंट की परचेज है, तो यहाँ पर आपको पाँच परसेंट की परचेज का लेजर भी क्रिएट करना पड़ेगा। जैसा कि मैंने पाँच परसेंट लेजर क्रिएट कर लिया, अंडर में रहेगा परचेज काउंट के, जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल रहेगी, टाइप ऑफ सप्लाई इसको गुड्स रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद के अंदर आपको ये जो क्लासिफिकेशन है नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन की, यहाँ पर आपको परचेज टैक्सेबल करना है।
ठीक है, इस तरीके से करेंगे। और उसके बाद में हम इसको नीचे यहाँ पर सी जी एस टी टैक्स इसका और S G S T tax हम लगा देंगे। हालांकि मैंने सेकंड आइटम को सिलेक्ट नहीं किया, सेकंड आइटम सेलेक्ट करेंगे तो हमारी अमाउंट है जो बिल्कुल मैच करेगी। तो मैं आपको स्टेप बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको परचेज का जो इनवॉइस नंबर लिखना है, उसके बाद डेट सेलेक्ट करनी है, सप्लायर के इनवॉइस नंबर के अंदर सेम वाउचर नंबर आपने जो लिखा वही आ जाएगा। यहाँ पर आपका जो डेट ऑफ इश्यू का इनवॉइस डेट है वो लिखनी है, पार्टी का नेम सेलेक्ट कर लेना है, आइटम सेलेक्ट कर लेनी है, और आइटम सेलेक्ट करने के बाद आपकी टैक्स की जो डिटेल है वो आपको लिख देनी है। इनवॉइस के फॉर्मेट पे आपको नहीं जाना है, अदरवाइज आप परेशान होते रहोगे। मान लीजिए मैं एक सेकंड आइटम भी यहाँ पर एक और डाल देते हैं, आइटम कुछ भी है लेकिन मेरे पास आइटम कुछ डिफरेंस है, तो जैसे मैंने तीन सौ थर्टी इसको कर दिया और इसकी भी मैं वैल्यू निकाल देता हूँ। ये मेरी एग्जाम्प्ट है तो मैं इसको एग्जाम्प्ट लिख देता हूँ, और ये मेरी एग्जाम्प्ट परचेज है, परचेज अकाउंट में रहेगा और गुड्स रहेगा, ठीक है। और ये अब यहाँ पे देखोगे इसकी जो क्लासिफिकेशन डिटेल है वो परचेज टैक्सेबल की आ रही है, जबकि हमें टैक्सेबल इसकी है नहीं, तो आप इसको एप्लीकेबल और यस करके यहाँ से भी हम इसको परचेज आप एग्जाम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देखोगे ये परचेज एग्जाम्प्ट हो चुका है और यहाँ से भी हम इसको परचेज एग्जाम्प्ट सेलेक्ट करेंगे। तो अब इस तरीके से अगर इनवॉइस की अमाउंट देखेंगे तो ये सत्ताईस हजार नौ सत्ताईस हजार सात सौ आठ रुपये की अमाउंट बन रही है। और यहाँ अगर हम बात करें टैली की तो यहाँ पर सत्ताईस हजार नौ सौ चौदह रुपये की बन रही है। तो इसका मतलब इसके अंदर टैक्स के अमाउंट की बात करें तो टैक्स पाँच परसेंट हमारा तिहत्तर सौ सत्तावन तिहत्तर सौ सत्तावन रुपये बन रहा है, जबकि हमने गलती कर दी थी, ये जो हमारा प्रोडक्ट था ये बारह परसेंट का प्रोडक्ट था, हम इसको यहाँ पे एक पाँच परसेंट वाला आइटम हम क्रिएट कर लेते हैं। और उसके बाद में सारी डिटेल्स, क्योंकि वो जो टैक्स की कैलकुलेशन है वो बारह परसेंट के हिसाब से हुई है, तो हम इसको वापस चेंज कर देंगे। और उसके बाद में देखेंगे तो ये हमारा इनवॉइस है जो मैच हो गया सत्ताईस हज़ार सात सौ आठ रुपये। और यहाँ पर टैली सॉफ्टवेयर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी ये सत्ताईस हज़ार सात सौ आठ रुपये की वैल्यू आ गई है। तो अब आपको कहने मतलब ये सारी जो स्टेप है आपको इस तरीके से फॉलो करते रहना है, वाउचर के मोड पे नहीं जाना। आपको भी किस तरीके का जो इनवॉइस है वो आपके कलरफुल में है, फॉर्मेट अलग हो सकता है, डिजाइन अलग हो सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद आप यहाँ पर इसकी जो नरेशन की डिटेल है वो यहाँ पर आप मेंटेन कर सकते हो। अगर आप कोई भी नरेशन इस इनवॉइस के रिगार्डिंग अगर लिखना चाहो तो आप इसको लिख सकते हो, अदरवाइज आप इसको ब्लैंक भी रख सकते हो। तो अगर इसी दौरान अगर आपके पास कोई आउट ऑफ स्टेट की कोई परचेज है, जैसे कि ये हमारे पास परचेज है और एक ये परचेज है, अब यहाँ पर भी हमारे पास ये जीएसटी एड है अलग से, लेकिन अगर इस इनवॉइस में और इस इनवॉइस में डिफरेंस क्या है, इसके अंदर हमने यहाँ पर अलग से कोई भी जीएसटी टैक्स यहाँ पे चार्ज नहीं किया हुआ, जबकि इस अमाउंट के अंदर जीएसटी ऑलरेडी इंक्लूड कर दी है और इसकी टैक्स की समरी यहाँ पर बन चुकी है। टैक्सेबल अमाउंट आपकी ये है और टैक्स की अमाउंट ये है। अगर इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये अमाउंट आपकी बनेगी। और यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो यहाँ पर आपको स्पष्ट पहले पता चल जाएगा भी जो स्टॉक आइटम की जो टैक्सेबल वैल्यू है वो तिरालीस हज़ार तीन सौ बीस रुपये पचास पैसे की है। और यहाँ पर भी अगर हम देखें तो यहाँ पर भी तिरालीस हज़ार तीन सौ बीस रुपये पचास पैसे की है। तो कहने का मतलब अब ये जो वाली अमाउंट है इस अमाउंट के अंदर जीएसटी इंक्लूड नहीं है, जीएसटी यहाँ पे नीचे अलग से ऐड किया हुआ है, उसके बाद ये टैक्स अमाउंट है, यानी कि टैक्स की स्टॉक आइटम की टैक्सेबल अमाउंट और जीएसटी की अमाउंट, इन दोनों को प्लस करने के बाद में जो हमारी इनवॉइस की नेट वैल्यू बनेगी। अगर हम इसकी टैक्स की कैलकुलेशन की बात करें तो आईजीएसटी का ये जो टोटल टैक्स बना है पैंतालीस सौ इकतालीस रुपये छियासठ पैसे का। अगर हम इन तीनों की कैलकुलेशन करेंगे पाँच, बारह और अट्ठाईस की, तो इनका टोटल भी हमारे इस टैक्स के बराबर है जो इक्वल मैच करेगा। तो अब आपको अगर आईजीएसटी की परचेज इनवॉइस करनी है तो आपको जो हम लेजर सेलेक्ट करेंगे पार्टी का, फॉर एग्जांपल हम इसी की एंट्री करके देखते हैं, जैसे कि हमने इनवॉइस नंबर एक बार लिख दिया, उसके बाद डेट हमें सेलेक्ट करनी है, उसके बाद वापस हम इनवॉइस का नंबर आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ। अब जैसे कि आरवीएन कंपनी है, तो अब आरवीएन कंपनी का लेजर क्रिएट करते वक्त आपको ध्यान में रखना है इसका जो स्टेट है वो वही स्टेट रखना है जिस स्टेट का ये रजिस्टर्ड है। और उसके बाद में जो आइटम आपकी रहेगी, जैसे मान लीजिए मैंने पाँच परसेंट आइटम को सेलेक्ट किया, क्वांटिटी एक डाली और उसके बाद पाँच परसेंट को परचेज किया, तो अब यहाँ पर देखोगे ये inter state purchase taxable automatic आ जाएगा। अब आपको यहाँ से सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि हमने जब इस पार्टी का लेजर क्रिएट किया था तो इसका स्टेट है जो पंजाब कर दिया था। अगर ये राजस्थान रहेगा तो यहाँ पर आपको केवल परचेज टैक्सेबल की अमाउंट दिखाएगा। जैसे उसके बाद हम इंटर स्टेट परचेज टैक्सेबल इसके अंदर से नेचर ऑफ ट्रांजेक्शन में से सिलेक्ट कर लेंगे। अब अगर हम यहाँ पर इसका सीजीएसटी टैक्स चार्ज करेंगे तो सीजीएसटी टैक्स यहाँ पर नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि अब यहाँ पर लगने वाला है आईजीएसटी टैक्स। तो हम इस पे आईजीएसटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखोगे आईजीएसटी टैक्स की कैलकुलेशन इसने ऑटोमेटिक कर ली। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट थे। परचेज इनवॉइस को देख के आपको कंफ्यूज नहीं होना, पॉइंट आपको याद रखने हैं। सबसे पहले वाउचर नंबर, उसके बाद डेट, फिर सप्लायर का इनवॉइस नंबर के अंदर से हम वाउचर नंबर एंट्री, उसके बाद में जो डेट है इशू की, उसके बाद कंपनी, स्टॉक आइटम, उसके बाद में टैक्स की अमाउंट। सिर्फ आपने इतनी चीजें फॉलो करनी है, आपका परचेज इनवॉइस टैली सॉफ्टवेयर में अपने आप पोस्ट हो जाएगा। वीडियो पसंद आई, नॉलेजेबल लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी जरूर करना।